लालबाग प्रीमियर लीग कायोजन किया जाता है विकरान द्वारा हर साल और पुरी टीम द्वारा सबसे ज़्यादा फिल्म स्टार और सीरियल आर्टिस्ट के बाइट्स उस टूर्णामेंट के लिए दिये जाते हैं माराटी सीने स्रुष्टी के अभीनेता हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के प्रोडूसर डिरेक्टर्स एक्टर्स लालबाग प्रीमियर लीग को अपनी शुब कामना ही देते हैं तो लालबाग के राजा का अशिरवद वाली यह टीम है और इस मैच में आप खिलने के लिए बेताव है खिलाडी जियां यह मैच में जो थीम है उसमें एलिफंट है श्री जागा 10 9 वुल्फ वुल्फ एलिफंट फाइटिंग तोगेधर वाव जंगल में मोर नाचा किसी ने ने देखा लेकिन जंगल में एलिफंट और वुल्फ के बीच में जंग हुई तो सब ने देखा आईए काउंड़ाउन देखते हैं काउंड़ाउन के बाद मैच शुरू होगा रही थी पहला और करेंगे रवी मुंबक और बेटर है थॉमस डायस वाइड बाल से शुरुवाद यहां पर रवी मुंबक की वेलकम मनोर रहा है कई टीमें जो दो-दो मैनेजर के फॉर्मेट में काम कर रही है उसमें आइनॉक्स वारिज राइगड भी है बिल्कुल सीधे बल्ले से खेला यह थॉमस की सही तकनिक है थॉमस जबकि अंडराम लक्वा क्रिकेट के बहुत बड़े प्लेयर है और टर्फ क्रिकेट पर उन्होंने काफी मैचेस केले हैं आइधिंक टर्फ क्रिकेट का एक्स्पिरियंस और लेधर बॉल का एक्स्पिरियंस यह दो चीजे आपके बायू डेटा में अगर है तो यह फॉर्मेट के आप बाच्शा है और दोनों अगर आपके बायू डेटाम है तो फिर बल्ले बल्ले स्कोर टू विदाउट लॉस अस्टाइक पर है भारगो पादिल बॉंबक की एकेंड इस बार बहुत शालीन अंदाज में स्क्वार कट लगाया था बॉल नेट में फस गई है वहाँ पर एक रन राइटी और लेफ्टी बैटिंग कॉमिनेशन है बैक्ड़ाउंड में बैनर के उपर आप मेज देखना है गदा जिसको अंग्रीजी में मेज का जाता है वजयता टीम को एक10000 रुपई और मेज उपर वजयता टीम को 50,000 रुपई और मेज बैस्ट बैटर, बैस्ट बोलर को 5,000 रुपई Man of the Tournament को 10,000 रुपाई की नामी राशी हर मैच के लिए Man of the Match में Force का T-Shirt बले के मुझ को खोलते हुए बहुत चतुराई के साथ केला है Proper Under Arm Box Cricket वाली method से बले बाजी चल रही है बोरिवली दैसर में अगर आप चले जाए Under Arm Laqua Cricket बहुत फेमस है Rainbow, Wajra Sports, Dicer Boys, Aquira Boys, United ये टीमें तारीक सास टीमें है उपर उठती हुई बॉल, रवी बुम्बक की तारीफ करनी होगी ये वो खिलाडी है जो अच्छे पेस पर बोलिंग कर लेता है स्टम के करीब आकर एक अच्छा लेक कटर अच्छा उच्छाल है इस ऑस्ट्रेलियन टर्फ पर स्कोर फोर विदाउट अनी विकेट्स, ओवर नमबर वन संदी पाचारे ने गेंद को रोका संदी पाचारे दोस्तों आप लोगों की जानकरी के लिए एवन भांडूप के लिए कही साल खेले हैं अंडराम, ओवराम, संदी पाचारे यह बहुत अच्छे डांसर भी है उनका एक वीडियो अंपर गोट्या के साथ कुछ साल पहले वाइरल हुआ था स्कोर फाइव विदाउट एनी तो यह पांचवारन पारीगा एक ओवर का खेल यहां पर पूरा करते हुए रवी बुम्बक कल हमने देखा मेंटर मैच का जा तक सवाल है पहले मैच में उमर खान दूसरे मैच में गिरिश कोच रेकर तीसरे मैच में रुतुराज इनको मैच दिया गया और फिर केतन मात्रे ने दो बैक टुबैक मैणदर मैच लिये और म को आज के पहले मैं पार्श को हमनी बैड ने थेव है ऍस टुड न में अब तक छे मैच में दो मैच belonging में बोल्रस को मैंन फुर्द मैच मेले हुन्द a उड चार अज मैच इस मैट्र स wicked को नहीं ओर शुरू करते हैं रोहन रान प्रोइद माने जब लालबाग प्रीमेर लिग में बोलिंग करते हैं तो उनके ओपर इंडिविजुल इनाम भी काफी लगाया जाता है प्रोइद माने रोइद माने के पापा इनको माने सब को भी क्रिक्ट का बहुत शौक था और रोइद अपे पापा के सपने को पूरा कर रहा है अच्छी बात है बहुत जबरतास क्रिकेट उन्होंने अंडर 22 में भी खेली है मुंबे टैनिस क्रिकेट प्रीमेर लिग में भी अच्छा प्रदर्शन और अब बारिश के क्रिकेट में 7 बिदाउट लॉस इस पर तकड़ा शॉट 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 अब यावा रगाव पादिल पादिल संदे आध कर रएच सणनाए score o के आबार रहा एटं-ना-तं-न टरा शीद के जरीय होरो के आबारा और अब हो गया तेरा, what a stroke that was, marvellous shot wide and full ball थी, बहुत अच्छा पेस था उस गेंद पर और रोहित माने एक अच्छे प्लेयर है, काफी यंग प्लेयर्स है लालबाग में और लालबाग प्रीमियर लीग में उनको जो तजूरुबा मिलता है और विकरान जादा हो साल में जो भी टूर्णामेंट्स कहलते हैं उसमें लालबाग के लड़कों को मौका भी देते हैं इस बार on drive और एक रन का इजाफा score आगे बड़ता हुआ चाओदा इस मैच में नितिन जंगम जैसे senior player को भी आप देखेंगे जो इन दिनो 40 प्लस में अच्छा केल रहे हैं स्कोर है चाओदा अन दिया बिल्कुल केंद की लाइन में आकर थॉमस केल रहे हैं थॉमस क्या यह नैच्रल गेम है और स्कोर आके बड़ता हुआ पंद्रा साथ बॉल चार पर थॉमस है पाँच बॉल नाव पर भारगा हुए जिन्होंने एक सिक्स लगाया है रोहित माने अपनी अंतीम गेन और बहुत अच्छी लिफ्टर बॉल के जरी ओवर समाप्त होता हुआ रन रेट सेवन एन आफ टू ओवर्स फिटीन रन्स रवी बॉंबखक ने पहला ओवर किया दूसरा ओवर किया रोहित माने ने पहले ओवर में पांच और दूसरे ओवर में दस रन आप देख रहे हैं फॉर्स प्रेजेंट्स फॉर्स कप ट्वेडी ट्वनिवर वेट विट लिक सेजन वन फोर्स प्लेइ फील्ड गोराई बोरियुली पश्चिम में पारी का तीसरा ओवर जारी रखेंगे रवी बुंबक रवी का मतलब होता है सूरिय आसमान में भी एक सूरिय तपराई एक सूरिय कल हमने देखा सूरिय कुमार यादव जो कैच लिया उनीस सो तिरसी का कभिल देव का कैच और कल जो कैच लिया गया दोनों कैच इस को कैच आप दे सेंचुरी अगर मैं कहूं तो मुझे बड़ा फक्र होगा कैच इस दाट वन दो वर्ल्ड कप फॉर इंडिया बहुत बड़ी अकन पट्टी के बाजु से गुजरती हुई कि रवी बुंबक वही अर्यान भी अंदाज है उनका और यहां पर थॉमस के साथ बात करते हुए बारगाव पाटिल यह बहुत ज़रूरी है एक दूसरे से बात करना टॉक टू इच अदर रिफर किया गया है इस अवाइड बॉल स्कूरा के बड़ता हुआ सोला एक्स्टार रंस के ओपर भी श्रीजालालबाग की नजर होगी अपरकट मारते हुए एक रन नेट पर गई थी बॉल वाइड लाइफ का थीम है और सारे वाइड लाइफ के जो जानवर होते है वो जंगल में रहते हैं वैसे ही जो है जंगल है क्रिकट का जिसमें शेर भी है वाग भी है भालू भी है हाती भी है सत्रा बहुत रिस्की रन है लेकिन पूरा कर दिया यस थॉमस बहुत तेज दोड़ कर गए थे दसमें से नौ बार ऐसे रन पर बैटर आउट हुए लेकिन थॉमस नहीं थॉमस वास अल्वेस इन ताइम ऐसा लगा बातला देवी मंदीर से आनन नगर तक थॉमस दॉड़ कर जा रहा है स्कूर एटीन रन चुराना एक कला है स्टीलिंग दरन इस अनार्ट प्रोजेक्टेट स्कूर एक तालीस का नजर आ रहा है आइनॉक्स वारियोज राइगर के लिए करेंट रन रेट पर देविल टच्च पॉर्टीवन इस बारुफ शॉट और रिस्की रन है नौ दिस दा रिस्की एस्ट रन लेकिन वहां पर देखना होगा बेल्स गीर और थर्ड अंपर की मदद बहुत अच्या थ्रो रवी बुंबक का नौन स्ट्राइकर एंड का रेफरेल है आउट के लिए रवी बुंबक ने जात्रो किया था थर्ड एंपाइर नौट आउट दिये गए हैं तो यह सर्वाइब ने एकी एंड का रेफरेल है दो जो सबसे रिस्की रन पैटन है वो है रूफ को लगकर नौन स्ट्राइकर एंड पर और बॉल जब पीछे बैनर को लग रहा है तब का रन स्कोर अभी भी रुका हुआ है अटरा बर एटीन वी आ इन ओर नमबर त्री रवी बुंबक अब तक आठ रन दिये अपनी दस गिंदों में बुंबक ने इस बार भी बैटर बॉल थी रैफरल के वल बीमर और बाउंसर के लिए हैं रवी बुंबक बहुत किफाइदी के इंद बाजी रही है उनकी ग्यारा बॉल में आठ रन दिये उन्होंने अठरा स्कोर है और यहां पर बैटरीन टाइमिंग के जरीए यह फ्लिक शॉट हवा में और चार रन बिल्कुल उसी शॉट की जरुवत थी और यह चाबुक शॉट तीन ओवर की समाप्ती पर स्कोर है बाईस और चाओथे ओवर के शुरुवात में अब पिछके उपर पानी मारा जाएगा किस तरह से देखे उस फ्लिक शॉट को अंजाम दिया थॉमस डाइस का हैंड आइक ओडिनेशन देखते ही बन रहा था थी ओवर्स 22 विदाउट लॉस्स ट्रॉंग शुरुवात थॉमस डाइस बारा बॉल नौ भरगो पाटिल साथ बॉल दस रवी बुंबक दो और बारा निलिश पर्देशी और मनोर राई के चहरे पर भी खुशी है अमित गुपता इंटरनेट पर देख रहे हैं उनका भी स्वागत है आइनॉक्स वारियर्स अमपर ने बॉल की मांग किया और अब पिछ के उपर पानी मारा जाएगा पानी का चिड़काव आप देख रहे हैं फोर्स प्रेजेंट्स फोर्स कप 2024 वेट विकेट लीग सीजन वन फोर्स वन लाइब के यूटूब चैनल पर चैनल को लाइक करे शेयर करे सब्सक्राइब करे और बाजू का बैल आइकन दबाना न भूले एक बार जरूर अपनी जेब से मोबाइल निकाले दोस्तों जहां कई भी है आप दुकान में मकान में सलून में जहां कई भी हो और अपने मोबाइल पर जी यहां यह पानी मारा जा रहा है फोर्स बहुत जरूरी है जीवन में फोर्स कप की यह गेंद की पेटी है और यहां पर यह बॉल दिया जा रहा है बहुत अच्छे इंतजामात बंटी बाई रोहन बाई और पुरी टीम द्वारा पूरे हिंदुस्तान का क्रिकेट आपका अभारी रहेगा फोर्स ग्रूप का आपने एक नया फॉर्मेट लाया खिलाडियों में ताजगी लाई पीने का पानी जैसे जरूरी है वैसे ही यह क्रिकेट में पिछके उपर पानी जरूरी है ऑस्ट्रेलियन टर्फ गास है जिसके उपर आप हॉकी फुटबॉल जैसे खेल आजकल देखते हैं खास करके हॉकी ओदीश्चा में जो वर्ल्ड कप हुआ एस्ट्रो टर्फ पर हुआ कलिंगा स्टेडियम बर और आस्ट्रेलिया हॉकी में सुपर पावर है बहुत अच्छा पैटर्न है ग्राफिक्स का और दोनों बैटर्स आपत में बाच्चित करते हुए एक तरफ वर्ल्ड कप समाप्त हुआ यूरो 24 के नॉक आउट शुरू हो चुके हैं यूरो जरूर देखे आपके पसंदीदा टीम को फॉलो करें तीन एक्स्ट्रा रन आए अब तक तीन ओवर के तीन एक्स्ट्रा इस गुड तिंग रवी बुंबग दोवर 12 रन रोहित माने एक ओवर 10 नया ओवर शुरू हो रहा है एक यूवा टीनेजर बोलर को अजमाइश की जारी है श्रीजा 11 लालबाक के विक्रांद वारा बोलर है शगुन कलम ने शुबम देखा आप देख रहे हैं शगुन क्या विकेट का शगुन ले पाएंगे शगुन जी हाँ कॉमेंट डेटर सकर्स इसको कहा जाता है सुन साइबा सुन शगुन ने विकेट को लिया है चुन पहली बॉल पर क्रॉस बैटेट शॉट और एक आसान कैच मुकमल किया गया फ्लैट शॉट था रोन राणिने कैच लिया ने बैटर रब ने बैटर रहस वपनील सालवी रूफ शॉट स्वपनील सालवी का स्वपनील सालवी बोरीवली कर रहे हैं और आपकी जनकरी के लिए प्रबोधन T20 का वो मैच मैं आज भी नहीं भुला हूँ लगबग चठे साथे नंबर पर बैटिंग के लिए आये थे और वो 40-50 रंजोडनों ने बनाये और उनके पापा के सामने वो रन बने वो सबसे बड़ा लमा था स्वपनील के लिए इस बार बहतर शॉट लेकिन वहाँ पर उतना ही उम्दा कैच रवी बुमबक द्वारा और थॉमस कॉट रवी बोल शगुन गुन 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 शगुन जब जून के महीने में गर्मी रही है भुन ऐसे में गेंदबाजी के लिए आ गया शगुन और धर्मिंद्र का डायलोग याद आ गया मैं चुन चुन के विकेट लूँगा और दो विकेटे ले लिए दोनों उपनर्स आउट शगुन अब नए बैटर है रवी सोलंकी ये भी एक बहुत बहतरीन बैटर है मुझे आदे हाथ से दो साल पहले विकरोली में उन्होंने जबर्दस बले बाजी की थी जैसे ही बारिश का मौसम आता है रवी सोलंकी लेधर बॉल के भी बहुत बड़े क्रिकेटर है 23 फर टू कैच का मौका बॉल बीच में टपाखा दी हुई और रवी बच गए 24 पे दो युवा उदई मान खिराड़ी क्या कर सकता है ये विकरान ने बताया गिव चांस टू दे यंग प्लेयर्स 18 से 24 एज ग्रूप में बच्चों को मौका दीजिए वो फ्रेश होते है प्रक्टिस का समय होता है उनके बास इस बार तकड़ा शॉट है लेकिन रोका गया वहाँ पर स्वपनिल सालवी बेखौफ होकर वो शॉट कहला था 25 पर दो चौथा ओवर चलता हुआ बहुत इंटलिजन प्लेश्मेंट और बॉल नेट में फस गयी स्कोर आगे बढ़ता हुआ 26 पर टू आप्टर फोर ओवर्स रंडेट 6 एन आहाफ यह कैप्टन कम ओनर विकरान जादव को दिखाय जा रहा है आपके स्क्रीन पर चार ओवर 26 और दो विकेट दोनों बैटर्स दो-दो रन पर खेल रहे हैं दोनों ने दो-दो केंदो का स्थाना किया है शगुन एक ओवर चार रन दो विकेट पहले उन्होंने भारगव को आउट कराया रोन राने के हाथों में और उसके बाद थॉमस को आउट कराया सबसे बड़ी बात है कि दोनों बैटर्स पुल शॉट करने गए और दोनों का पुल शॉट फ्लैट था और दोनों मिड विकेट पर आउट हुए सेम पैटर्न और सेम बॉल और सेम विकेट देट्स शगुन आज रात को हमें विजटा टीम का पता चलेगा आग लगा लो सीने में जब तक एक लाख न जीतो जून के महिने में आज रात को एक लाख रुपय की इनामी राश्ची दी जाएगी विजटा टीम को और वो गदा दी जाएगी मेज ट्रिकेट में पहली बार इसका आवाड दिया जाने वाला है जो वर्ल्ड टेस्ट चेंपेंशिप में आप गदा देखते हैं दमेज चार ओवर चबीस और दोवी के ड्रवी सोलंकी और स्वापनील साल्वी दोनों लेजर बॉल के अकमप्लिष्ट बैटर्स हैं अजर लेफ्ट आम राउंड विगेट मुझे बिल्कुल इर्फान मलिक का बोलिंग एक्शन याद आ रहा है अजर शेक को बोलिंग करता हुआ देखकर स्वापनील साल्वी एस एस सिंप्ली सूपब साल्वी वाइड बॉल वाइड बॉल पर बाद यहां वन पर ओर का इशारा है अजर शेक लाटीवी जुल्फें दिके सबसे बड़ी बाती हुए होती है रनप फिर प्रीडिलीवरी श्ट्राइड फिर इन बाउं फिर फ्रट फूट लंडिंग फिर बैक फूट लंडिंग और फॉलो थू कि यंबाजी के सारे पहलू you can learn from Azhar Sheik the way he comes and runs in streaming in एक बार फिर से run-up pre-deliver stride inbound front foot landing back foot landing so we welcome Rauf Khan बोरी लिवाइस के रौफ का रौफ का खौफ हुआ करता था और रौफ के सामने बैटर उफ नहीं करते थे जब वो बोलिंग करते थे बोरीवली में आये और बोरीवली बोईस की बात न करें तो फिर नाइन साफी होगी राम यादव योगेश जक्ता एक से बढ़ करें रदनीश तिवारी बत्तू सुबाश कोलापने सर रौफ पाई सारप सावे बोरीवली बोईस वाज भी आद है मुम्रा के मित्तल ग्राउंपर सुबापने चार बजे राम प्रकाश ने वो जो 6 मारा था अनले टेल यू एमराई बाल पर तास्ट एजी रिटिंग 6 अफ लास्ट बाल सुबापने चार बजे दिनेश बाइस के सबसे बड़े गवाह है एवन बंडूप के मैनेजर स्कोर तीसन दो विकेट के नुकसान पर रवी सोलंकी दो पर स्वपनील थीन पर एक्सप्रेस बॉल देखे अब विकेट कीपर आ चुका है ये टूनामेंट में विकेट कीपर के लिए विकेट कीपिंग गलव्स और हेलमेट्स ये भी मुहया कराई गई है स्कोर थर्टीफर टू फोर्स कप का आज के दिन का ये दूसरा मुकाबला इसके बाद छे मैचेज अजर शेक स्टम टू स्टम बोलिंग ये बहुत कारगर केंद बाजी है क्योंकि जब आप स्टम पर बॉल करते हैं तो आप वाइड बॉल नहीं करते हैं आप बैटर को खिलने के लिए मजबूर करते हैं यह दो बड़े एडवांटिजिस है जब आप स्टम टू स्टम बोलिंग करते हैं तीस पे दो रवी दो स्वापनिल थीन अजर चार बॉल चार रण और नो बॉल फ्री हिट थोड़ा सा थेज करने का प्रयास राउंड दो विकेट की जगा अब ओर दो विकेट आये हैं और वही बर कहीं अपने रनप में चूकते हुए अजर शेक 31 फर टू इसमार हो ब्लाइंडर कैच होते होते रहे गया वाट अ ट्राइब रोहित माने अगर मेरा बस चले तो लालबाक गणेचोचव मंडल के बराबर पंडल के सामने 41 फर नमबर का जो खंबा है उसको रोहित माने का नाम दे दू क्या डाइव लगा है उसने सूपर संसेशनल और यहां पर एक आसान कैच और आउट होते वरभी सोलंकी विकेट मिलता हो अजर शेक को काम्याब ओवर रहा पांच ओवर की समापती पर स्कोर है 32 तीन किलडियों के नुकसान पर पहले बैटिंग करते हुए आइनोक्स वारियोस राइगर अब गुपता की टीम है बोलिंग कर रही है श्वी जालालबाग विकरान जादव की टीम है रंडेट 6.40 प्रोजेक्टेट स्कोर 38 अब जो भारतिया दर्शकों को टेनिस बॉल में छे ओवर में 70, 80, 100 देखने की आदत है ये एक अलग क्रिकेट है इस इस डिफरेंट क्रिकेट और आज का जो मॉडर्ण डे क्रिकेट है वो आप से हर प्रकार का स्किल डिमांड करता है वीविन रिचर्ड्स, कपिल देव जैसे खिलाडी क्रिकेट के बाद गॉल्फर बने और गॉल्फ में उन्होंने अपना लोहा मनवाया बिकॉस जो बैट गुमाने की कला है और गॉल्फ स्टिक गुमाने की जो कला है लगबक समान है आखरी ओवर माने की पहली गें दिस बार नेट बर और स्कोर 33 फर 3 प्रभी सोलंकी तीन बॉल दो बना कर आउट वेस अपनिल सालवी हांट बॉल चार प्रतमेश बेलचेड़ अन्ना रैपिड बॉल जिस तरह बियार टी एस में अपनी लेन में बस चलती है वैसे अपनी लेन में वह गेंग गई थी 33 फर 3 लास्ट ओबर स्टोक बढ़िया है लेकिन वहां पर एक से ज्यादा मिलना मुश्किल रहेगा विल्डिंग का स्टैंडर बहुत अच्छा रहा है स्टीम में जिनकी उम्र पचीस और उससे कम है ऐसे लगब तीन से चार प्लेयर हम देख रहें इस टीम में अच्छा प्लेस और यह यंग प्लेयर देर लेक्स अफ्रेश स्क्वेर कट लगाने का प्रयास और एक रन जरू बनेगा दूसरा होना थोड़ा मुश्किल रहेगा 35 रन तीन विकेट के नुक्सान पर बारगाव पाटिल थॉमस डायस और रवी सोलंग की यह तीन बैटर्स आउट चुके हैं इस पारी में अब तक अच्छा क्रिकेट एक और लाजवाब गेंद और रन आउट की अपीलर आउट चौता विकेट यहांपर धराशाई होता हुआ रन आउट के रूप में माने का बोलिंग एक्शन काफी रिधमिक है देखें जैसे ही रन लेने के लिए दोड़ें वहाँ पर तैयार थे सूपर डूपर अटेम्ट पिछले मैच में हमने देखा हूंकर देशाई ने हेलमेट पैनकर जौन्टी रोड्स के स्टाइल में स्टमपर डाईव लगा दी थी परतमेश बेल चड़ा आउट उकर वापस लोटे एक रन बना कर और उनकी जगा आए है अपसुनील चावरी यह भी लैधर बॉल के बहुत अच्छे प्लेयर है और सामना करेंगे रोईत माने का पारी की आकरी गेंद रन लेने का प्रयास और यहां पर एक और विगेट 35 पर 5 यह फाइनल स्कोर है 36 बॉल में 36 रन बनाने है 36 बॉल 36 रन्स तुविन पर श्रीजा इलवन लाल बाग बॉल इक्वेशन बहुत खुबसूरत फिल्डिंग का मुझायरा विशारत पगा रहे थे वहाँ पर तो थॉमस डायस थेरा बॉल नौ भारगव पार्टी लांड बॉल दस वपनिल सालवी दस बॉल चे रवी चोलंकी तीन बॉल दो प्रतमेश बेल चड़ा तीन बॉल एक सुनिल चावरी एक बॉल शून यह नट आउट विशारत पगारी की बैटिंग अगर आप देखेंगे तो फिदा हो जाएंगे ऐसा बैटर है रभी बुंबक दो ओवर बारा रन रोहित माने दो ओवर तेरा रन शगुन जादव एक ओवर चार रन दो विकेट अजर शेक एक ओवर छे रन एक विकेट फॉलो विकेट बाइस तेईस बत्तीस पैंतीस पैंतीस गुच्चों में विक्टे आई और साथ एक्स्ट्रा पांच वाइड दो नो बॉल और चटीस बॉल में चटीस रन चाहिए श्रीजा इलेवन लालबाग को और बॉल टू बॉल इक्वेशन है और चटीस रन बनाना ये मुश्किल नहीं होना चाहिए लेकिन ये क्रिकेट है जहां पैट और बॉल के बीच में चटीस का आकड़ा है और चटीस की गुथी को सुल जाने के लिए आ रहे हैं अब माइक्रफोन पर जोशी ले जैज बोस ले अवाओर है झाल झाल दन्यवाद तुम्ही आवाज आएका दोता त्या हरेजी पंडे सरंसा द वोईस ऑफ इंडिया गिले पस्तिस वर्ष जा आवाजाने भुरोल घटली ये संपूर्ण टेनिस क्रिकेट, लेधर बॉल क्रिकेट और या स्पोर्स कॉमेंट रेडर मनों तावाज रुम्ही आएका दोता तीस चेंडू तीस ची आवेश रक्ता है पुनायक दा सरंसा हर्दी कसा स्वागत आपन पाता है फोर्स कब दोनादार चोवीस चतिस चेंडू चतिस ची आवेश रक्ता है या मैच मद है दोनाधार चोवीस चतिस आरतात पहील परुव फोर्सस परशसा प्रेजन्स विट्विकेट लीग फ्रस्कब दोनाधार चोवीच चावेश लीग फुल्ववश चोर आपन पाहत ऑहत फोर्स प्लीग फिल्ड हर थी आपन येसक वर्धेचा अश्वाद है पोर्स पोर्ट अणि येंचा माध्यमातु नेना रहा क्रिकेट चा बुद्वाइबुर्वा स्वोरा बोर्युरी मलाड पुणे ये ठिकाने अपन फोर्स प्लेइंग फील्ज चा असवाद ग्योशक्ता इते या टर्फ वर्दी तुम्ही ये मोठा क्रिकेट चा अननेंद ग्योशक्ता अच्छिलियन टर्फ विकेट वरितिया पनी आख चाश्वाद गेत लीक स्टेज शुरूपा मदे मैचे साथ चला अगडी ची जोडी मैदने चाथ मदे यायला भी आणी तैच बेला अगडी ची जोडी मैदने चाथ मदे यायला भी स्रीजा इलेबन लालबाग संग जो मात्र यदा हो संगेचा पाटलाग करता स्टाना आइनॉक्स वारियस राइगर्ड ये टीम चागेंस पहला मिलल अमी जी गुपता साहिब यांचा मालकी चा संगा आइनॉक्स वारियस तर बोलोग करता स्टाना आइनॉक्स वारियस नाई झालबाग यांचा करता संगा लालबाग संगा थाटलाबाग संगेचा जो पाटलाग संगेचा शुलाग संगा यांद अश्ता संग्सलिटा हो